Hello student, my name is Bharti. तो आज हम सीखेंगे कि types of money, मतलब क्या-क्या मनी के टाइप्स होते हैं, मनी का क्लासिफिकेशन किस तरह से होता है। वैसे तो मनी के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, लेकिन इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट टाइप्स के बारे में ही पढ़ेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट हमारा आ जाता है एक्चुअल मनी और मनी प्रॉपर। जो एक्चुअल मनी है उसे ही हम मनी प्रॉपर कहते हैं, and money of accounts, money of accounts, ठीक है। सो सब, सबसे पहले इसके अंदर हम देखते हैं कि एक्चुअल मनी क्या होता है। एक्चुअल मनी जो है हमारी, अ, प्रोफेसर कीन्स के द्वारा एक्सप्लेन की गई है। तो प्रोफेसर कीन्स ने कहा था कि वो money it is generally acceptable as a means of exchange, यानी मीन्स ऑफ एक्सचेंज यानी एक्सचेंज करने के लिए हम जिसका यूज़ कर रहे हैं, मेजर ऑफ वैल्यू जिसमें हम चीज़ों को मेजर कर सकते हैं, स्टोर ऑफ वैल्यू मतलब स्टोर करके रख सकते हैं हम उसे, ठीक है। तो एग्जाम्पल हमारे क्या हो जाते हैं, कॉइन्स, पेपर मनी जो भी हमारे चल रहे होते हैं इकोनॉमी के अंदर, वो हमारी क्या हो जाती है एक्चुअल मनी, जिसका हम यूज़ क्या कर सकते हैं, एक्सचेंज में यूज़ कर सकते हैं, उससे हम वैल्यू मेज़र कर सकते हैं। मेज़र ऑफ वैल्यू में देखो क्या होता है, जैसे, अ, अगर हम पहले आपको पता होगा बार्टर सिस्टम चलता था। बार्टर सिस्टम के अंदर क्या होता था, हम, अ, वस्तु के बदले वस्तु का जो है आदान प्रदान करते थे। आ, इसको मैं थोड़ा सा अच्छे एग्जाम्पल के थ्रू एक्सप्लेन करना चाहूँगी कि मान लो एक व्यक्ति है जिसके पास एक बाउल चाउमीन है, ठीक है, दूसरा व्यक्ति है उसके पास एक सैंडविच है, ठीक है। अब ये दोनों आपस में एक्सचेंज करना चाहते हैं, लेकिन क्या चाउमीन की वैल्यू सैंडविच के इक्वल है? नहीं है ना। लेकिन पहले के लोग चीज़ें आदान प्रदान करते थे तो वो मेज़र नहीं कर पाते थे वैल्यू, लेकिन जब से ही मनी आई तो हम वैल्यू मेज़र करने लग गए। एक लीटर दूध इतने का होगा तो दो लीटर दूध इतने का होगा, तो इससे क्या हुआ, इससे हम चीज़ों की, अ, जो वैल्यू है हम उसको मेज़र करने लग गए और, अ, हर कोई जो है इजीली अब अपनी चीज़ों को जो है एक्सचेंज कर सकता है मनी के बदले, ठीक है। वरना क्या होता था पहले, किसी को दूध चाहिए, किसी को गेहूं, किसी के पास गेहूं होता था, किसी के पास दूध होता था, तो वो आपस में एक्सचेंज नहीं करना चाहते थे, क्योंकि हो सकता है सामने वाले को दूध नहीं चाहिए, हो सकता है सामने वाले को गेहूं नहीं चाहिए। इस तरह की काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आती थी। तो जब मनी आया तो मनी से हमने मेजर वैल्यू, अ, उसकी वैल्यू जो है वो मेज़र करने लगे, मेज़र करने लग गए। तो क्या हुआ, हर कोई मनी को एक्सेप्ट करना चाहता है, हर कोई मनी में, मनी के अंदर पेमेंट लेना चाहता है, क्योंकि उसे पता है उस मनी के थ्रू वो अपनी पन-, पसंद चीज़ जो है वो खरीद सकता है, ठीक है। सो प्रोफेसर कीन्स ने अब ये जो एक्चुअल मनी थी इसको भी दो पार्ट, दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया, जो है हमारी फर्स्ट कमोडिटी मनी, सेकंड है हमारी रिप्रेजेंटेटिव money. The commodity money वो मनी होती है जो कि मेटल से बनी होती है या किसी कॉइन जैसे गोल्ड के या फिर सिल्वर के कॉइन जो चला करते थे, तो ये सारे मेटल से बनी होती है। That money which is made of some metal and its metallic value Is equal to the value marked on it. जो वैल्यू इसके ऊपर मार्क की जाती थी वही वैल्यू के इक्वल ही होता था। यानी एक गोल्ड का कॉइन जिस वैल्यू पे बना हुआ होता था, जो वैल्यू उसकी थी वही वैल्यू का वो खुद होता था। यानी इंटरनल वैल्यू, इंटरनल वैल्यू यानी एक गोल्ड के कॉइन की जो वैल्यू होती थी उसकी एक्सटर्नल वैल्यू, उससे हम जो चीज़ें खरीद पा रहे हैं उस वैल्यू के इक्वल होता था। ठीक है, अब एक जो एक रुपये का सिक्का है तो क्या सच में उसकी वैल्यू वो है जितने का, जितने उस सिक्के को बनाने में लगे? नहीं ना। तो वो कमोडिटी मनी, कमोडिटी मनी के अंदर हमारे क्या आ जाते थे, गोल्ड के कॉइन या सिक्के जो होते थे जिनके ऊपर वही वैल्यू लिखी हो जिस वैल्यू के वो हो, यानी इंटरनल और एक्सटर्नल वैल्यू दोनों इक्वल होती थी। लेकिन जब हम रिप्रेजेंटेटिव मनी की बात करते हैं तो रिप्रेजेंटेटिव मनी में ऐसा नहीं होता है। इसके अंदर जो है इंटरनल वैल्यू एक्सटर्नल वैल्यू के इक्वल नहीं होती है। ठीक है, इंटरनल वैल्यू कम होती है बट उसकी एक्सटर्नल वैल्यू ज़्यादा होती है जो उसको, जिस मनी को वो रिप्रेजेंट कर रहा होता है। इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, रिप्रेजेंटेटिव मनी, क्योंकि इसके अंदर एक्सटर्नल और इंटरनल वैल्यू दोनों इक्वल नहीं होती है। जैसे पेपर मनी, उस पेपर की वैल्यू वो नहीं होगी जो उसके ऊपर मार्क की जाती है। जैसे 2000 का नोट है, है तो कागज का ही, ठीक है, तो क्या उसकी 2000 की वैल्यू है क्या सिंपल से कागज की? नहीं है ना, लेकिन फिर भी वो 2000 की वैल्यू लेके चल रहा है, तो उसकी एक्सटर्नल वैल्यू ज़्यादा है लेकिन इंटरनल वैल्यू उसकी कम है। ठीक है, अब जो रिप्रेजेंटेटिव मनी है उसके भी दो टाइप्स होते हैं, कौन कौन से होते हैं, कन्वर्टेबल मनी और इनकन्वर्टेबल मनी। कन्वर्टेबल मनी में क्या होगा कि इसको हम इजीली गोल्ड या जो भी है गवर्नमेंट हमें छूट दे रखी है तो इसको हम इजीली जो है कन्वर्ट कर सकते हैं। जो पहले डॉलर चला करते थे उसको कन्वर्टेबल मनी कहा जाता था क्योंकि उस, उसको इजीली हम गोल्ड के अंदर कन्वर्ट कर सकते थे। फिर है हमारा इनकन्वर्टेबल मनी। इनकन्वर्टेबल मनी में क्या होगा कि हम गवर्नमेंट हमें छूट नहीं देती कि हम अपने मनी को जो है मेटल या वैल्यू या गोल्ड वगैरह के अंदर कन्वर्ट कर सकें। ठीक है, सो वो मनी क्या हो जाती है, इनकन्वर्टेबल मनी। सो ये हमारी एक्चुअल मनी थी। मनी ऑफ अकाउंट्स क्या होती है? It is that money in terms of which loan prices of commodities and general purchasing power is express is that accounts are maintain in terms of this money. यानी कि जो हमारे अकाउंट्स हैं जो मेंटेन किए जाते हैं वो इस टर्म्स, इस मनी के टर्म्स में मेंटेन किए जाते हैं। लोन्स हो गए या कमोडिटी के प्राइस हो गए या जनरल जो परचेजिंग पावर है वो हम किस में एक्सप्रेस कर रहे हैं, इस मनी के अंदर एक्सप्रेस कर रहे हैं। तो वो क्या हो जाएगा, मनी ऑफ अकाउंट्स। सीधे याद रख लो ना, मनी ऑफ अकाउंट्स यानी अकाउंट्स जिससे मेंटेन किए जाते हैं, इतना याद रख लो। एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, जो इंडियन रुपी है, ठीक है, इंडियन रुपी जो है हमारी एक्चुअल मनी भी है, यानी मीडियम ऑफ एक्सचेंज भी, भी हम इसको यूज़ कर रहे हैं, मेजर ऑफ वैल्यू भी कर रहे हैं, स्टोर भी करके रख रहे हैं, ठीक है। और इंडियन रुपी के अंदर ही जो है हम अपने अकाउंट्स को मेंटेन करके रखते हैं।
सेक-, अ, लेकिन कहीं जगह ये दोनों अलग भी हो सकते हैं। जैसे सेकेंड वर्ल्ड, वर्ल्ड वॉर जब हुआ था तो मार्क जो थी वो एक्चुअल मनी थी, लेकिन फ्रैंक एंड डॉलर जो थी वो मनी ऑफ अकाउंट्स में यूज़ की जा रही थी। मतलब कि क्योंकि मार्क में काफ़ी ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स आ रहे थे उस वक्त, लेकिन फ्रैंक एंड डॉलर जो थे उसके प्राइ-, उसकी जो वैल्यू थी वो स्टेबल थी। सो इस वजह से वहाँ पे एक्चुअल मनी मार्क हो गई थी और फ्रैंक एंड डॉलर हमारे मनी ऑफ अकाउंट्स हो गए थे। तो ये कहीं पे भी अलग भी हो सकती है और कहीं पर ये एक जैसी भी हो सकती है। On the basis of legality, यानी अब हम जो मनी के टाइप्स पढ़ रहे हैं वो लीगलिटी के अकॉर्डिंग पढ़ रहे हैं, यानी वैधानिकता के आधार पर मनी के दो तरह के टाइप्स होते हैं। कौन कौन से? Legal tender money and optional money. अब जो लीगल टेंडर मनी है, लीगल टेंडर मनी वो मनी होता है जो एक्सेप्टेबल होता है गवर्नमेंट की तरफ से भी, मतलब लीगली रूप से एक्सेप्टेबल होता है और इस पेमेंट को लेने से कोई मना नहीं कर सकता, ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट के थ्रू, गवर्नमेंट, अ, जो है इसको लीगली तौर पर क्या बना देती है, वैधानिक बना देती है। सो लीगली तौर पर ये एक्सेप्टेबल होता है, तो इस मनी को, इस मनी को पेमेंट के रूप में कोई भी एक्सेप्ट करने से मना नहीं कर सकता। तो वो हमारी लीगल टेंडर मनी हो जाती है, जैसे इंडियन रुपीज़ एंड कॉइन्स जो होते हैं लीगल टेंडर मनी में आ जाते हैं। अब ये जो है ये टू टाइप्स की होती है, कौन कौन सी? अनलिमिटेड लीगल टेंडर और लिमिटेड लीगल टेंडर। इन दोनों में फ़र्क क्या होता है? ऐसी लीगल टेंडर मनी, अ, जिसका जो पेमेंट है हम अनलिमिटेड क्वांटिटीज़ में कर सकते हैं, ठीक है। जैसे, अ, एग्जाम्पल के तौर पे हम ले सकते हैं, जैसे 1000 के नोट में हम कितना भी पेमेंट कर सकते हैं, 2000 के नोट से भी हम कितना भी पेमेंट कर सकते हैं, 50 रुपीज़ के नोट से, यानी इन नोट से हम कितना भी पेमेंट कर सकते हैं, तो वो हमारा क्या था, unlimited legal tender money. Limited legal tender money में क्या आ जाते हैं, अ, जैसे जो कॉइन्स होते हैं, हम कॉइन्स में अनलिमिटेड पेमेंट नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे पहले हमारे चलते थे ना 25 पैसे के सिक्के, 50 पैसे के सिक्के एंड, uh, ये 1 पैसा, दो, 10 पैसा, इस तरह के सिक्के चलते थे, तो उसमें हम अनलिमिटेड पेमेंट नहीं कर सकते थे, सिर्फ 25 रुपये तक का पेमेंट कर सकते थे, ठीक है। तो ऐसे कॉइन्स, ऐसे सिक्के ये तो आप सर्कुलेशन से बाहर जा चुके हैं। यानी लिमिटेड लीगल टेंडर में क्या होगा, ऐसा मनी जिसमें हम सिर्फ लिमिटेड ही पेमेंट कर सकते हैं, अनलिमिटेड पेमेंट नहीं कर सकते, तो वो लिमिटेड लीगल टेंडर हो जाता है, ठीक है। अब हमारा आता है optional money. So optional money क्या होता है? ऑप्शनल मनी वो मनी होता है जो लीगली रूप से एक्सेप्टेबल नहीं होता, यानी अपनी मर्जी से कोई भी इंसान इसको लेने से मना कर सकता है। ये लोगों ने अपनी इच्छा से एक दूसरे को, जैसे जैसे मनी का वो बढ़ता गया ना, उसके यूजेस बढ़ते गए, तो लोगों ने अपनी इच्छा से इसको बनाया है और अपनी इच्छा से इसको एक्सेप्ट करते हुए चल रहे हैं, ठीक है। सो इस वजह से इसको वॉलेंट्री मनी भी कहा जाता है और क्रेडिट मनी भी कहा जाता है, ठीक है। जैसे चेक है, हुंडीज है, बिल ऑफ एक्सचेंज है। सो ये ज़रूरी नहीं है कि किसी को भी पेमेंट के लिए हम यही दें, कोई मना भी कर सकता है इसको और मना करने पर उसके पीछे कोई कार्रवाई भी हम नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये ऑप्शनल मनी होता है, इसको वॉलेंट्री मनी भी कहा जाता है, यानी स्वैच्छिक मनी होता है, अपनी इच्छा से हम इसको एक्सेप्ट कर सकते हैं और अपनी इच्छा से हम उसको मना भी कर सकते हैं, ठीक है। अब है on the basis of material कि मटेरियल के अकॉर्डिंग जो है मनी के कितने टाइप्स होते हैं। तो दो तरह के मनी हो जाते हैं, मेटालिक मनी और पेपर मनी। मेटालिक मनी जो किसी मेटल से बने हुए होते हैं, ठीक है, It is made of some metal like gold, silver, copper, zinc, aluminium etcetera. जो भी मेटल्स होते हैं वो उससे मेटलिक मनी जो होते हैं उससे बने होते हैं। अब ये जो मेटलिक मनी है ये थ्री टाइप्स के होते हैं, standard money, token money, subsidiary money. Standard money are those money जो प्रिंसिपल मनी होता है एक तरह से, ठीक है। और इसके और क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं कि एक्सटर्नल वैल्यू और इंटरनल वैल्यू बराबर होती है, जैसे गोल्ड और सिल्वर, ठीक है। तो इनकी एक्सटर्नल वैल्यू इंटरनल वैल्यू के बराबर होगी और ये प्रिंसिपल मनी होगा, यानी गोल्ड जो है, गोल्ड की जो वैल्यू होगी, जो उसके ऊपर मार्क किया होगा वो मनी और उसकी इंटरनल वैल्यू दोनों ही बराबर होगी। और ये जो है इससे हम पेमेंट जो है अनलिमिटेड लीगल टेंडर मनी होता है, यानी अनलिमिटेड पेमेंट हम इससे कर सकते हैं। इसकी जो माइंटिंग होती है, minting of this money is independent, यानी इसको हम गलाकर, ठीक है, इसकी माइंटिंग जो होती है वो उस पर गवर्नमेंट का कंट्रोल मतलब इंडिपेंडेंट होती है, फ्री ऑफ चार्जेस होती है, तो इसको हम वैसे भी यूज़ कर सकते हैं, तो वो हमारी स्टैंडर्ड मनी हो जाती है। अब टोकन मनी क्या होती है? अब स्टैंडर्ड मनी क्या होती है? लिमिटेड होती है। गोल्ड एंड सिल्वर जो होता है वो लिमिटेड होते हैं, अनलिमिटेड तो नहीं होते कि हम इसको बार बार जो है कि एक मनी के रूप में इसको हम यूज़ करते जाए, तो ऐसा नहीं होता। तो स्टैंडर्ड मनी जो है हमारे पास इतने ज़्यादा रिजर्व नहीं थे, तो इस वजह से बाद में टोकन मनी आई। टोकन मनी में क्या हुआ कि जो टोकन मनी होती है वो ऐसी मनी होती है जो इंफीरियर मेटल से बनी होती है और उसकी इंटरनल वैल्यू जो होती है वो उसकी एक्सटर्नल वैल्यू से कम होती है, यानी उसकी खुद की वैल्यू तो कम होती है लेकिन वो किसी अच्छी खासी वैल्यू को की वस्तु हम उससे खरीद सकते हैं, ठीक है। फिर है इसके लिमिटेड लीगल टेंडर होता है। लिमिटेड लीगल टेंडर यानी लिमिटेड पेमेंट हम इससे कर सकते हैं, अनलिमिटेड पेमेंट नहीं कर सकते हैं। और इसकी जो माइंटिंग होती है वो फ्री नहीं होती है, फ्री ऑफ चार्जेस नहीं होती है, यानी गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ती है और इंडिपेंडेंट नहीं होती है। फिर आ जाती है हमारी सब्सिडरी मनी। सब्सिडरी मनी क्या होती है? बहुत ही छोटे स्मॉल पैटी पेमेंट्स के लिए हम इसको यूज़ करते हैं, जैसे one two five ten twenty five पैसा, जो बहुत ही छोटे ट्रांजैक्शन होते हैं। और इसकी इसकी जो माइंटिंग होती है वो भी फ्री नहीं, इंडिपेंडेंट नहीं होती है, यानी कि बहुत छोटे पेमेंट्स के लिए हम जो है सब्सिडरी मनी का यूज़ करते हैं। और टोकन मनी भी जो है एक तरह से वो भी सब्सिडरी मनी के रूप में ही यूज़ होता है, बट जो स्टैंडर्ड मनी होता है वो प्रिंसिपल मनी होता है, ठीक है। ये था हमारा बेसिस ऑफ मटेरियल के हिसाब से। अब पेपर मनी जो है हम इसके नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और comment सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।